सीएए, NRC और एनपीआर का जब देश में मामला तूल पकड़ रहा था, तब एक मुद्दा जो बराबर सुर्खियां बटोर रहा था वो था भारत में Detention centre का निर्माण। लेकिन इस बहस ने आग तब और ज़्यादा पकड़ ली जब प्रधानमंत्री श्री मोदी ने रामलीला मैदान में ये कह दिया कि देश में एक भी Detention centre नहीं है।
मुसलमानों को न Detention centre में भेजा जा रहा है, न हिंदुस्तान में कोई Detention centre है।
इस बयान को लेकर काफ़ी चर्चा हुई, मगर Detention centre को लेकर आम मानस में कई तरह के भ्रम हैं जिनको लेकर तथ्यपरक बात होनी चाहिए, ताकि जो भ्रम की स्थिति पैदा की जा रही है या बन गई है उसको स्पष्ट करना समय की मांग है और ज़रूरी भी। तो आइए इस वीडियो में जानते हैं Detention centre के पूरे इतिहास और कॉन्सेप्ट को।
और वो शब्द था Detention centre.
Detention centre में डाल देगी, वहां नर्क जैसी जिंदगी है।
It's a detention camp in the making, aimed at housing some of the 1.9 million people considered illegal immigrants in India.
मुसलमानों को न Detention centre में भेजा जा रहा है, न हिंदुस्तान में कोई Detention centre है।
पहले समझते हैं कि दरअसल ये Detention centre होते क्या हैं। हम जानते हैं कि किसी भी देश के अंदर कई तरह के लोग रहते हैं, उनमें कुछ नागरिक होते हैं, कुछ आप्रवासी होते हैं, कुछ शरणार्थी होते हैं और कुछ अवैध आप्रवासी होते हैं, यानी अवैध नागरिक। हर देश में इन लोगों के लिए अलग-अलग कानून होते हैं। देश के मूल नागरिकों को उस देश का संविधान कुछ अधिक अधिकार देता है, वहीं बाहर देशों से आए लोगों को कुछ कम। यह अलग-अलग देशों में अलग-अलग होते हैं। वहीं बाहरी देश से आए लोगों में तीन तरह के लोग होते हैं। एक आप्रवासी जो वैध कागजातों के साथ उस देश में कानून सम्मत एंट्री लेते हैं। कुछ शरणार्थी होते हैं जो किसी जगह जुल्म सितम से आहत होकर अपने जीवन रक्षा के लिए किसी देश में मजबूर होकर शरण लेते हैं और कोई देश उन्हें मानवता के नाते शरण दे तो वो शरणार्थी कहलाते हैं। और तीसरे अवैध आप्रवासी होते हैं जो किसी देश में रोजगार की तलाश में या किसी अन्य उद्देश्य से अवैध कागजातों के बल पर या बिना कागजातों के प्रवेश कर जाते हैं, वो वहीं रहने लग जाते हैं जो कि गैर कानूनी होते हैं। इन अवैध आप्रवासियों की रोकथाम के लिए हर देश में अपने अपने कानून होते हैं। अगर किसी व्यक्ति की पहचान अवैध आप्रवासी के रूप में हो जाती है तो उस पर मुकदमा चलाया जाता है और उसे उसके देश वापस भेजा जाता है। जब तक ये कार्रवाई चलती है तब तक उसे जिस जगह रखा जाता है उन भवनों को ही Detention centre कहा जाता है।
अब यहाँ एक गौर करने वाली बात यह है कि ये Detention centre दरअसल जेल की तरह नहीं होते हैं। वहाँ किसी अपराधी की तरह उस व्यक्ति को ट्रीट नहीं किया जाता है, बल्कि उसके मानवाधिकार सुरक्षित रहते हैं। हालांकि नागरिकों की अपेक्षा उसके अधिकार सीमित हो जाते हैं, जबकि अपनी जगह यह भी विवाद है कि Detention centre के हालात जेलों की तरह ही हैं या उनसे बदतर ही हैं। ऐसी कई रिपोर्ट्स सामने आई हैं। उनमें सुधार के प्रयासों के लिए समय समय पर मांग उठती रही है। भारत में बन रही Detention centre की आलोचना की गई। ऐसा लग रहा था जैसे यह नई चीज़ भारत में ही हो रही हो, लेकिन ऐसा नहीं है। इन डिटेंशन सेंटर्स का पुराना इतिहास रहा है। देश भर में नहीं बल्कि दुनिया भर में ऐसे निर्माण किए गए हैं। मैं इनके इतिहास पर कुछ नज़र डालना चाहता हूं ताकि आपको समझ में आए। यूएस के फ्रीडम फॉर इमिग्रेंट्स के मुताबिक दुनिया का पहला इमिग्रेशन Detention centre जो सिर्फ अवैध नागरिकों को रखने के मकसद से तैयार किया गया था, अठारह सौ बानवे में यूएस के न्यू जर्सी में शुरू किया गया था। इसका नाम एलिस आइलैंड इमिग्रेशन स्टेशन था। फ्रांस में सत्रहवीं शताब्दी में और अठारहवीं शताब्दी में बिसेले नामक जगह पर बने किले की हिरासत केंद्र के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था। आठ टावरों वाला यह किला चारों तरफ से दीवार से घिरा हुआ था। फ्रांस के राजा चार्ल्स पंचम द्वारा 22 अप्रैल 1370 को इसका निर्माण कार्य शुरू करवाया गया था, जिसमें पड़ोसी देशों से आए आप्रवासियों और युद्धबंदियों को रखा जाता था। इसे बिसेले सेंट एंटिनो के नाम से भी जाना जाता है। यूएस में दुनिया के सबसे अधिक Detention centre है। हाल में साल 2014 में अमेरिका में फैमिली Detention centre बनाया गया। इसे ओबामा प्रशासन ने बनवाया था। रिपोर्ट्स के अनुसार ओबामा प्रशासन के दौरान अमेरिका से 30 लाख से ज़्यादा आप्रवासियों को बाहर निकाला गया था। लेकिन दुनिया के लगभग देशों में जहां अवैध आप्रवास की समस्या है, वहां इस तरह के सेंटर अनेक रूपों में देखने को मिलते हैं। यह तो रही दुनिया की बात और उनके इतिहास की कुछ संक्षिप्त जानकारी, लेकिन हमें भारत के बारे में जानने की ज़रूरत है, क्योंकि भारत में ही पिछले साल इस बारे में बहस हुई और संभावना है कि आने वाले सालों में इसके बारे में फिर से बहस शुरू हो। अब आपको बताता हूं कि भारत में Detention centre की क्या स्थिति है। फॉरेनर एक्ट 1946 के सेक्शन तीन दो सी के अनुसार भारत सरकार के पास देश में अवैध रूप से रह रहे विदेशी नागरिकों को उनके देश वापस भेजने का अधिकार है। इस कानून के सेक्शन तीन दो ई में प्रावधान किया गया है कि कोई राज्य चाहे तो वह भी Detention centre बना सकता है।
एक रिपोर्ट के अनुसार भारत में दुनिया के दूसरे सबसे बड़े Detention centre का निर्माण करवाया जा रहा है। यह निर्माण कार्य दिसंबर 2018 से असम के ग्वालपाड़ा जिले के मटिया में जारी है। अमर उजाला में छपी रिपोर्ट कहती है कि देश में पहला Detention centre साल 2005 में असम में बनाया गया था, जब वहां कांग्रेस के तरुण गोगोई की सरकार थी। हालांकि शुरुआत में ये Detention centre जेलों के अंदर ही बनाए गए थे। असल में असम में फिलहाल छह डिटेंशन सेंटर्स हैं, जो कि ग्वालपाड़ा, तेजपुर, जोरहट, डिब्रूगढ़, सिलचर और कोकराझार जिले में स्थित हैं। इसके बाद 2009, 2012, 2014 और 2018 में भी समय समय पर राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों को डिटेंशन सेंटर्स बनाए जाने के लिए निर्देश दिए जाते रहे हैं। कर्नाटक में पहला Detention centre बेंगलुरु से करीब 40 किलोमीटर दूरी पर स्थित सोंडेकोपा गांव में खोला गया था। यहाँ सामाजिक कल्याण विभाग के एक छात्रावास को Detention centre में बदल दिया गया, जहाँ छह कमरों में एक साथ 24 लोग रह सकते हैं। बंगाल सरकार ने भी न्यू टाउन और बोनगांव में दो Detention centre खोले जाने की मंजूरी दी है। यहाँ तक कि गोवा और दिल्ली में भी एक एक Detention centre है। कांग्रेस सांसद शशि थरूर के एक सवाल के जवाब में गृह राज्य मंत्री जी के रेड्डी ने बताया कि फिलहाल असम की छह केंद्रीय कारागारों में बने डिटेंशन सेंटर्स में 1133 घोषित विदेशी लोगों को रखा गया, जबकि ये आंकड़े 25 जून 2019 तक के हैं। तो कह सकते हैं कि भारत में कुल मिलाकर Detention centre की यह स्थिति है। अब महत्वपूर्ण सवाल ये है कि Detention centre बनाना क्या अच्छी बात है? अवैध आप्रवास कोई आधुनिक राष्ट्र बर्दाश्त नहीं करेंगे, जबकि यह विकल्प मौजूद है कि कोई सही रास्ते से किसी भी देश में आकर रह सकता है, यहाँ तक कि किसी देश की नागरिकता भी ग्रहण कर सकता है। लेकिन यह तो हमें स्वीकार करना ही होगा कि मनुष्यता की विकास यात्रा अभी तक उस पड़ाव पर नहीं पहुंची है जहां कोई मनुष्य बेलगाम किसी भी कागज पत्री के दुनिया के किसी भी कोने में आ जा सकता हो। भले ही हमें यह सैद्धांतिक रूप से रुचिकर न लगे, लेकिन दुनिया की वस्तु स्थिति तो यही है। ऐसे में कोई देश अपनी आंतरिक सुरक्षा के लिए अवैध लोगों की पहचान करता है और उन्हें उनके देश वापस भेजने की कार्रवाई करता है। ऐसे में जब तक मुकदमा चले तब तक सरकार अपनी निगरानी में रखे, बशर्ते उसकी बुनियादी अधिकार छीने न जाएं, उसके मानवाधिकार सुरक्षित रहे। इस संदर्भ में अगर उन्हें डिटेन करके रखा जाता है तो आप स्वयं तय तय कर सकते हैं कि वो ठीक बात है या गलत। कुछ लोग Detention centre के हालातों को लेकर आलोचना करते हैं, उन्हें जेल के समान ही बताया जाता है। नियमों के अनुसार ऐसा नहीं होना चाहिए।
दोनों में अंतर बनाए रखना ज़रूरी है। विशेषज्ञों का कहना है कि अपराध करने वालों के साथ होने वाले बर्ताव और डिटेंशन सेंटर्स में किसी देश में कानूनी तौर पर रहने या न रहने के फैसले का इंतज़ार कर रहे लोगों के साथ होने वाला बर्ताव में अंतर होना चाहिए। जनवरी 2020 में राज्यों को केंद्र द्वारा डिटेंशन सेंटर्स के संबंध में एक मैनुअल भेजा गया था। इसके अनुसार डिटेंशन सेंटर में कौशल केंद्र, बच्चों के लिए पालना गृह, वहाँ रह रहे अप्रवासियों संबंधी दूतावास और उनके परिवारों से संपर्क करवाने जैसी अन्य आधुनिक सुविधाओं का होना ज़रूरी है। ऐसे में उनमें सुधार और बेहतर हालातों की गुंजाइश बनाने की दिशा में प्रयास होते रहे हैं। अब इसका हल क्या है और मेरा इस पर अब तक क्या मानना है? हमें इस बात को समझना चाहिए कि किसी अवैध अप्रवासी की पहचान होना और फिर तमाम कानूनी कार्रवाइयों के बाद उसे उसके देश में भेजने की पूरी कार्रवाई में बरसों लग जाते हैं। यह लंबी प्रक्रिया है। मैं समझता हूं कि ऐसे लोगों की संख्या अगर कम हो तो भी देश का टैक्स पेयर उनका खर्चा उठा सकता है, क्योंकि उनको अगर बंद रखा जाएगा तो निश्चित ही उन्हें कमा कर ही देना पड़ेगा। ये सारा खर्चा देश की जनता पर ही आएगा। ऐसे में अगर NRC के अंतर्गत यह पहचान होती हो तो अवैध लोगों के करोड़ों होने की संभावना है। करोड़ों लोगों की देखरेख, उनके परिवारों की रक्षा, उनके अधिकारों की रक्षा, जीवन यापन की बुनियादी ज़रूरतों का खर्चा कोई देश उठाने में मुश्किल ही अनुभव करेगा। इस पर अब तक मैं यह सोचता हूं कि उन लोगों में उन लोगों की पहचान कर ली जाए जो वास्तव में राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए अगर खतरा है, उनकी पहचान करना ज़रूरी है। बाकी जो लोग हैं उन्हें देश में ही उन जगहों पर या इस तरह से बसाया जा सकता है जहां यह आबादी अपनी जनसंख्या के बल पर राजनीति को प्रभावित न कर सके, क्योंकि वो बाहर रहकर भी देश के संसाधनों का ही उपभोग कर रहे थे और अब अंदर रहेंगे तो भी कर रहे हैं, और यानी डिटेन कर लिया जाता है तब भी वो देश का ही खा रहे हैं। ऐसे में सुंदर यही हो सकता है कि वो कम से कम कमाकर तो खाएं। मैं समझता हूं कि उनको किसी दूसरे देश में भेजने की कार्रवाई में जितना खर्चा आता है उतनी राशि में वो पूरी उम्र खर्च नहीं कर पाएंगे, मेरा ऐसा अनुमान है। बात रही देश की राजनीति को प्रभावित करने वाले दखल की, तो मैंने इसका हल पहले ही बता दिया है। तो ये है डिटेंशन सेंटर का पूरा माजरा। इसके बारे में आप क्या सोचते हैं अवश्य बताइए। कमेंट बॉक्स खुला है, ज़रूर अपनी राय दीजिए। ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं और इसको शेयर कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, ये कायदे की बात है। और एक कायदे की बात ये भी है कि यह काम हम कर रहे हैं, आप सपोर्ट करें। नीचे लिंक दिए गए हैं डिस्क्रिप्शन में, Patreon पर, PayPal पे, PhonePe पे, GooglePe पे, जो आपके पास उपलब्ध संसाधन है, माध्यम है, उसका इस्तेमाल करके हमें कुछ आर्थिक सहयोग कर सकते हैं ताकि इस काम को हम जारी रख सकें। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। सब्सक्राइब कीजिए Kumar Shyam यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन भी दबाना न भूलें।